नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। यदि दोस्तों आप भी एक pension धारक हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था में से किसी भी एक pension का लाभ ले रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं और समझ रहे हैं, हमारा आधार नंबर pension application form में अपडेट है या फिर नहीं है, ये आप कैसे घर बैठे मोबाइल फ़ोन से चेक कर सकते हैं। यदि आपका नंबर अपडेट है तो आपको यहाँ पर pension का लाभ दे दिया जाएगा, अन्यथा आपकी pension जो है वह रुकी रहेगी, आपको pension का लाभ नहीं दिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप ये समझिए, यानी कि pension नंबर अपडेट करने का ये मतलब है कि आपका ई के वाई सी, सरकार ई के वाई सी करा रही है। जिन किसानों, माफ़ कीजिएगा, जिन pension धारकों ने अपना ई के वाई सी नहीं कराया तो उनको pension का लाभ नहीं दिया जाएगा। अब आप ये कैसे चेक कर सकते हैं, वीडियो के माध्यम से सभी जानकारी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर आप एक छोटा सा स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है मई में पच्चीस सौ रुपये यानी कि दो हज़ार पाँच सौ रुपये लाभार्थियों को दी गई है, जिसमें दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था लाभार्थी शामिल किए गए हैं। इसी प्रकार से जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर। दोस्तों कुछ pension धारक ऐसे हैं जिन्हें नवंबर महीने की अब तक pension नहीं मिली है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपको दिखाया गया है कि अक्टूबर, सितंबर, अगस्त, जुलाई, जून और मई सभी महीनों में प्रति माह जो pension दी जा रही है वह दो हज़ार पाँच सौ रुपये pension लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की जा रही है। अब विस्तार से जानकारी जान लेते हैं, ये हम आपको लाइव जानकारी देने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, हम आपको डायरेक्ट ही pension पोर्टल पर लेकर आ चुके हैं, जो कि एक राज्य सरकार द्वारा चलाया गया pension पोर्टल है। सभी जानकारी यहाँ पर आपको डिटेल वाइज में मिलने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, अपने मोबाइल फ़ोन में पोर्टल ओपन करेंगे, कैसे किया जाता है ये भी आपको पता जाएगा। यहाँ पर आप देखिए, लाभपात्र अपना आधार नंबर लिंक करें। यदि आपने अपना आधार नंबर अभी तक लिंक नहीं करा है तो आप लिंक कैसे कर सकते हैं, कैसे अपने pension फॉर्म से यह नंबर अपना आधार का जोड़ सकते हैं, ये भी यहाँ पर आपको जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों हम क्लिक करते हैं लाभपात्र अपना आधार नंबर लिंक करें, हमने इस पर क्लिक किया है। आपको भी इसी प्रकार से लिंक करने के लिए अपना आधार कार्ड क्लिक कर लेना है इस पोर्टल पर ही। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, इस प्रकार से आपके सामने भी अगला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है लाभपात्र अपना आधार नंबर लिंक करें। तो यहाँ पर आपको जो आपकी बेनिफिशरी आईडी है, सभी pension धारकों की अलग-अलग बेनिफिशरी आईडी होती है, तो जो भी आपकी बेनिफिशरी आईडी है वह यहाँ पर आपको डालनी है। आवेदन करते समय जब आपने अपनी pension के लिए आवेदन किया था तो वहाँ से आपको एक बेनिफिशरी आईडी नंबर मिला होगा, वही आपका बेनिफिशरी आईडी नंबर है, वह यहाँ पर आपको डालना है और ये कैप्चा कोड यहाँ पर आपको डालना है। इतना कार्य हम पहले पूरा कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप जो हमारा बेनिफिशियरी आईडी नंबर है वह यहाँ पर हमने डाल दिया है। ये कैप्चा कोड भी डालना है आपको भी, इसी प्रकार से स्टेप बाय स्टेप समझना होगा और अपना लिंक यहाँ पर नंबर करा सकते हैं, अपना आधार नंबर। तो हम क्लिक करते हैं फाइंड यानी कि खोज पर, यहाँ पर लिखा है आइकन पर हमने क्लिक किया, हमारे सामने देखिए जो अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, सभी जानकारी आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर देखिए लाभ पात्र का पता, लाभार्थी आईडी नंबर यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा। लाभपात्र का नाम, जो भी यानी कि लाभ लेने वाले व्यक्ति हैं, pension धारक हैं, उनका नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। वे महिला है या पुरुष है, यदि महिला है तो आपको एफ लिखा मिलेगा। इंग्लिश में यहाँ पर आप देखिए, यानी कि हिंदी में हुआ हो गया है ऑटोमेटिक ही, तो यहाँ पर एफ लिखा मिला है। और यदि आप पुरुष है तो यहाँ पर आपको एम लिखा मिलेगा। महिला यानी कि मेल और या फिर फीमेल, यहाँ पर आप देखिए इनके पति या पिता का नाम यहाँ पर दिया गया है। यहाँ नामांकन के समय आयु नामांकन यानी कि कितनी इनकी आयु है, उम्र है, वह यहाँ पर दी गई है। ज़िला यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपके ज़िले का आपका नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा जब आप अपने नंबर या अपनी आईडी को यहाँ पर चेक करेंगे। यहाँ पर वार्ड संख्या दी गई है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर उसके बाद लिखा है रिकॉर्ड के अनुसार आधार संख्या, रिकॉर्ड के अनुसार आधार संख्या यानी कि जो आपने आवेदन करते समय आधार नंबर दिया था यहाँ पर वह लिंक हुआ हुआ है। अब जिसका लिंक है तो यहाँ पर आप देख लीजिए, और जिसका लिंक नहीं है या गलत हो रहा है तो यहाँ से आप चेंज भी अपना आधार नंबर कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है क्या आप आधार यानी कि आधार संख्या प्राप्त करना चाहते हैं, क्या आप आधार संख्या बदलना चाहते हैं। यदि देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, देखिए हमने यहाँ पर क्लिक किया। अब इस प्रकार से फिर से अगला पेज हमारे सामने ओपन हो चुका है। हम फिर से यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा है आधार संख्या डालें, यानी कि जो आपका आधार नंबर है वह यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है। फिर दूसरे में जो यदि आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है तो यहाँ से ही आप अपना मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं, यानी कि आवेदन करते समय जो आपने मोबाइल नंबर दिया था वह यहाँ पर वह भी डाल सकते हैं। ओ टी पी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर जो आपकी ईमेल आईडी है, अगर मन है आपका डालने का तो डाल सकते हैं, अन्यथा कोई आवश्यकता नहीं है। इसके बाद यहाँ पर देखिए पता डालें, यहाँ पर लिखा है केवल मकान नंबर, गली नंबर, मोहल्ला, पता दर्ज मकान नंबर, गली नंबर, मोहल्ला, सेक्टर केवल, ये आपका यहाँ पर एड्रेस लिखा मिलेगा। जो भी आपके आधार कार्ड में है वह यहाँ पर आपको डालना है। यदि किसी pension धारक ने नहीं डाला है और यदि पहले से डला हुआ है तो आपको लगता है कि गलत है तो आप चेंज भी यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद लिखा है सुरक्षा कोड डालें, यानी कि ये कोड यहाँ पर जो लिखा है यहाँ पर आपको डालना है और उसके बाद यहाँ पर आपको स्वीकार करें यानी कि सबमिट कर देना है। यहाँ से आपका जो आधार नंबर है वह अपडेट हो जाएगा। और यदि आप अपडेट नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, बंद करें, यहाँ पर आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। ये ऑटोमेटिक पहले जैसा ही रहेगा जैसे पहले था। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आप अपना आधार नंबर अपडेट करा सकते हैं। चेंज कराना चाहते हैं तो चेंज भी करा सकते हैं और अपना मोबाइल नंबर भी नया यहाँ से आप अपना अपडेट करा सकते हैं। अब दोस्तों, इस पोर्टल पर कैसे आया जाता है और पच्चीस सौ रुपये यानी कि दो हज़ार पाँच सौ रुपये सरकार द्वारा किन लाभार्थियों को दे रही है, ये आप यहाँ पर समझ लीजिए। यहाँ पर दोस्तों आप देखिए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस है। यहाँ पर आप देखिए यानी कि लिखा है यहाँ पर देखिए मार्च मार्च के महीने में भी दो हज़ार पाँच सौ रुपये दिए गए हैं, यानी कि अक्टूबर महीने की इनकी pension आ चुकी है। लेकिन नवंबर महीने की अभी तक इनके लाभार्थियों बैंक खाते में pension ट्रांसफ़र नहीं की गई है। किस तारीख में की गई है यहाँ पर आप ये तारीख भी देख सकते हैं। अब दोस्तों जो दो हज़ार पाँच सौ रुपये जो pension है प्रति माह दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और kushtawasta pension धारकों को दी जा रही है, वह हरियाणा राज्य सरकार द्वारा दी जा रही है। इसी प्रकार से दोस्तों जो यदि दिल्ली के रहने वाले व्यक्ति हैं तो दिल्ली सरकार द्वारा भी दो हज़ार पाँच सौ रुपये ये pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर आपको बताते हैं कि आप अपने pension पोर्टल पर कैसे चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पर जिस भी राज्य में आप रहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर हम हरियाणा में रहते हैं, हरियाणा फीड कर देते हैं, hariyana pension है। जैसे हमने हरियाणा यहाँ पर फीड किया है, hariyana pension, तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से आपके सामने भी जो पेज है वह यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं department of social justice empowerment Haryana, तो यहाँ पर हम सीधा क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने जो इस प्रकार से अगला पेज है वह ओपन हो चुका है और देखिए हम सीधा यहाँ पर नीचे लेकर आपको आ चुके हैं। अब यहाँ से इस लिस्ट को आपको देखना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए लिस्ट, यहाँ पर इसके बाद आपको लिखा मिलेगा लाभार्थी अपना लिंक नंबर आधार नंबर अपडेट करें। हमने इस पर क्लिक किया और यहाँ से देखिए फिर से आपके पेज इस प्रकार से ओपन हो चुका है। यदि आप भी हरियाणा राज्य के अधीन आते हैं, दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था kushtawasta वैसे किसी भी pension का लाभ ले रहे हैं, तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर जल्द से जल्द अपडेट करा लेना होगा, अपनी pension का ई के वाई सी करा लेना होगा। इसी के ही, इसी को ही पैन यानी कि ई के वाई सी भी बोला जाता है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।